टीवी के पॉपुलर एक्टर Anupam Shyam का निधन हो गया है। लाइफलाइन अस्पताल में अनुपम ने आखिरी सांस ली। बता दें कि अनुपम को किडनी से जुड़ी समस्या की वजह से अस्पताल में भर्ती किया गया था। वे आईसीयू में भी थे, लेकिन कुछ दिनों पहले ही वे वेंटिलेटर से बाहर आए थे। अशोक पंडित ने अनुपम के निधन की जानकारी दी। उन्होंने ट्वीट किया, बहुत ही दुख हुआ ये जानकर कि दिग्गज एक्टर Anupam Shyam का मल्टीपल ऑर्गन फेलियर होने से निधन हो गया है। ये फिल्म और टीवी इंडस्ट्री का बड़ा नुकसान है। बता दें कि पिछले साल ही एक्टर किडनी की दिक्कतों की वजह से अस्पताल में भर्ती हुए थे। उनके भाई ने अस्पताल के बिल भरने के लिए लोगों से आर्थिक मदद भी मांगी थी। हालत बेहतर होने के बाद एक्टर को रोजाना डायलिसिस के लिए जाना होता था। फिर इसी साल मन की आवाज़ Pratigya के दूसरे सीजन की शुरुआत होने पर एक्टर ने एक्टिंग में वापसी की। शूट खत्म होने के बाद वे हफ्ते में तीन बार डायलिसिस पर जाते थे। मीडिया रिपोर्टर्स के मुताबिक अनुपम पिछले एक साल से कई बीमारियों से जूझ रहे थे। उन्हें मुंबई के लाइफलाइन अस्पताल में भर्ती किया गया था। उनके कई अंगों ने काम करना बंद कर दिया था। इस दौरान उन्होंने कई लोगों से आर्थिक मदद मांगी थी। UP के C.M Yogi Adityanath ने पिछले साल Anupam Shyam जी को इलाज के लिए 20 लाख रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की घोषणा की थी। उन्हें भारतेंदु नाट्य अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था।